पाकिस्तान आर्मी डिवाइडेड आर्मी है इस इम्रान खान ने बहुत चलाकी से यह गेम खेला है तो अब देखो पाकिस्तान कैसे चल रहा है पाकिस्तान आर्मी डिवाइडेड है जुडिश्यरी 90% मतलब डिवाइडेड है लेगे चीफ जस्टिस तो कि हाई कोट ने अड ऐसंवाई पाकिस्तान के पाकिस्तान का डिजास्ट्रों डिजास्ट्र्ड मतलब बहुत बोरे आलम आने वाल हैं जो इस पाकिस्तान जिन हालाँ में डिविजिन हुआ था वही बहुतावری विल्ट है जैसे रहुल गादी ने भारत जोड़ो यात्रा की थी ना उससे पहले इनों ने पूरा लेंट हैं प्रेट रेटर्टरी यह गए थे और उस एज में रेटायमेंट के बाद जिस एज में लोग आराम से चादर साण के सोना पसंद करते हैं उस एज में यह सुबाद पांच जनसंख्या नियंत्रन कानून के लिए यात्रा थी और चेर्मन सुदर्शन टीवी सुरेश जोहान के जी के साथ उनके रिक्वेस्ट पे हमने कहा कि आप उन्होंने का आप नेशनल कंवीनर बन जाईये तो मैंने हम जुड़े हमारे साथ का उत्यागी टीपेस त्यागी भी ज कि खाना नहीं कोई बहुत कष्ट कभी-कभी फल खाके रह जाना लंच में अब फल से तो भूख मरता नहीं है तो टफ था लेकिन भारत माता की सेवा में सब ठीक है अच्छा क्योंकि सर आदमी में रहे हैं और इतनी लंबी सब्स मेजिजर जानल लेबल पे इतनी बड़ी स इसलिए आसार भी हुआ बहुत सरे आर्मी के लोग भी नहीं कर सकते जवान नहीं कर सकते तो सर ने तो उसे जने की लेकिंसे भी यह बहुत टफ काम था सट अब आते हैं अमने में इशू पर इम्रान खान बोल रहे है कि पाकिस्टान टूट सकता हैं इस बंगलतेश टेप क प्रोपेगेंडा शामिल है कितना सत है कितना जूट है ये आप भी जानते हो हम भी जानते हैं अब सवाल है कि इमरान खान जो बोल रहे हैं जो भी पाकिस्तान के बारे में बोल रहे हैं वो सच है वो साइट है कि मुजीवूर रहमान भाई एक फेर एलेक्षन हुआ फेर एलेक्षन में मुजीवान रहमान की पार्टी में आई उनको प्रधान मुंतिक क्यों नहीं बनने दिया गया क्यों नहीं बने दिया यह प्रस्नरेज कर रहा है फिर इम्रान खान कह रहे हैं कि एक पॉलिटिशन उनका हिंथा जुल्फिकार अली भुटो के के तरफ कि एक पॉलिटिशन ने अपने महत्वकांचा के लिए देश को परबाद कर दिया कि हुए एक तुलना कर रहे है रिष्ट पाकिस्तान का केस अभी परज़ेंच पाकिस्तान का केस कंपारिजन कर रहे हैं वह कह रहे हैं कि एक महत्वकांचा पॉलिटिशन उन्होंने नाम नहीं लिया लेकिन जुलिविकार अल्य भुटो थे उनके चलते देश के टुक्रे उन तो इसारा देख रहे हैं कि आज भी एक पार्टी के एक महत्वकांची पुलिटिकल लीडर के कारण आर्मी उसी फिर उस ट्राप में फस रही है और फिर पाकिस्तान के टुक्रे होगे है अब ये पूरा पैक्ग्राउंड आपको समझने की जरूरत है कि पूरा केस क्या है केस है सर्वाइबल अब दे फिटेश्ट इस जंग में इस पॉलिटिकल वार में बैटल में कौन जीतेगा कौन हारेगा और जो हारा वो खतम है इस्तिति इतनी भैंकर है जो हारा वो खतम है दूसरा उसको रूथलेस्ली क्रश कर देगा इमरान इस बात को जानते हैं पाकिस्तान में तो पत्ता बेन इलता है पाकिस्तान आर्मी के बिना और चाहे साबाज शरीफ हो चाहे नावाज शरीफ हो चाहे इमरान खान हो यह सब के सब पहले आर्मी के क्लोज जाते हैं उनसे जिस्ता बनाते हैं नजदीकियां बढ़ाते हैं और उनको बिश्वाज द से अब वाक्त आ गया है हम अपना इंडिपेडेंट स्टेस बनाएं समस्या वहां से शुरू हो जाती है यह गाना है ना जो तुम तुम को हो पसंद हम बात करेंगे तुम दिन को कहो रात तो रात कहेंगे जब यह काना जब तक पॉलिटिकल लीडर काता है पाकिस्तान में किया जैसे नवाज शरीफ का किया पनामा लिक्स में उसको फिफ्टी टू जनल्स का नाम था उसको कुछ नहीं वा लेकिन नवाज शरीफ को पिक अप किया और गैर कानोनी और कंस्पिरेसी के शडियंद करके उनको उठा के फिक दिया उनको लंड़न जाना पड़ा और वो इमरान खान पहली बार पाकिस्तान के इतिहास में यह हुआ है कि पाकिस्तान आर्मी को चुनोती दी गई है डायरेक्ट चाहे 71 वार के बाद भी पाकिस्तान आर्मी के इतनी धज्जिया नहीं उड़े थी इतनी बड़ी हार 93,000 प्रिजनर इतनी धज्जिया नहीं उड़े जिस तरह से इम्रान खान पाकिस्तान आर्मी के धज्जी उड़ा रहा है, जनल बाजवा चोर है, पाकिस्तान आर्मी के जनल्स चोर है, पाकिस्तान आर्मी के जनल्स का कोठियां लंडन में होता है, यह पैस आया कहां से, अमेरिका में कोठियां होती है, देश का क्या उन्हों ताकत का एजेंट है, CIA एजेंट है, मतलब इस तरह की जो इस तरह के चाटे पे चाटे मारते गए इमरान खान, तो कब तक सहेगी पाकिस्तान आर्मी, और जान के इमरान खान ये strategy अपना है, आर्मी में कहावत है, offense is the best form of defense, यदि आप अपने को सुरक्षी तक ना चाहते हो, तो आप offensive board में आओ, अगला अपने आपको बचाने की कोशिच करेगा और आप हावी हो सकते हो, इसी strategy को इमरान खान ने अपनाया, offensive board में आये, और सब पर टैक्स करना शुरू किया, शावाज शरीफ चोर है, नवाज शरीफ चोर है, आर्मी चोर है, और एक चीज़ और उन कोरिडोर को उन्होंने बंद कर दिया, इससे चीन के पेट में, यह चाइना फैक्टर है, जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूं, तो चीन को CPC बंद कर दिया, और बंद करने से पहले उन्होंने पूरा document बगाया, अप्धान मंत्री थे, तो स्वाभावी के सब document उनको put up किया तो उनको कहा गया, आप document तो देख रहे हैं, लेकिनि public domain में कुछ मत लाइएगा, क्योंकि चाइना ने किस rate of interest पे यह कर्ज दिया, टोटल कर्ज क्या दिया, उसमें से एक भी जो कहा गया था कि सहथ के जरने बहेंगे, विकास का सागर बहेगा पाकिस्तान में, उस तो नही हुआ, पूरा जो कॉंट्रेक्ट, चीन कितना शातिर देश है, पूरा कॉंट्रेक्ट अपने Chinese कंपनी को दिया, पूरा manpower Chinese को इस्तमाल किया, पाकिस्तान को क्या मिला, एक कर्ज और यह सपना दिखाएगा, कि रोड में आपको सीरे एक वार्डर एक पोर्ट तक आपको जा लुटा गया है पाकिस्तान को, तो उसने मुझ खोल दिया, कि पाकिस्तान को लुटा गया है, सब कुछ नहीं उगला, लेकिन यह बात तो कहा कि पाकिस्तान को लुटा गया है, और जो जो जनल बाजवा थे, जो जनल बाजवा के जान पचान के थे, जो चैर्में थे CPC के, उनको उठाके फिक दिया, करॉप्शन चार्ज में, तो जब ये CPC बंद किया, उसी समय से चीन बुखला गया इमरान खान से, और दूसरी बिंदू में कहना चाहता हूँ, ये इंटरनाशनल लेवल के भी बात कर रहा हूँ, मैं फिर नाशनल लेवल पर होगा, ये इमरान खा बताईए जमीनी स्तर पे, जो अमेरिका के खिलाफ उसने किया, अब मैं कई उधारन दूगा, कि अमेरिका को उसके डिशीजन से मदद मिला है, इस बात को गोर से समझे, क्यों इमरान खान अमेरिका को गाली देता रहा है, देखिए, पाकिस्तान के अंदर जो आम लोग हैं वो अमेरिका को हेट करते हैं, उसामा बिन लैडन के लिए उससे खुश थे, अलकाइदा से खुश है हो, कि अमेरिका को सबक सिखाए गया, तो इमरान खान जानता है कि कौन चीज जब हम मार्केटिंग करेंगे तो बिकेगा, बिकेगा एंटी अमेरिका चांस, वही उसने क है, लेकिन कि फैदा कैसे करवा या, किसी पीजि बंद कर दिया, तो फैदा किसका हुआ है, चीन को फैदा हुआ है, या अमेरिका को फैदा हुआ है, तो ये देखिए, ये इबरान खान, जब मैं चलता हूं, मैं कहता हूं कि ये पाकिस्तान का one of the shouldiest, सबसे चतुर प्रतक्ष रूप में है तो सवाल है कतनी करनी में बहुत सा रख है अब आता है खेल कि आर्मी ने रिलाइज किया और शावाज शरीफ ने रिलाइज किया कि अधी एलेक्शन होता है अक्टूबर नॉम्बर में दोजात तईस में तो इम्रान खान का तो प्रधान मंत्री बनन तैय है उसकी लोग प्रियता इतनी बढ़ चुकी है कि वो अब आर्मी के लिए और शावाज शरीफ के लिए बहुत बड़ा खत्रा बन के उपर गया है वो भश्मा सोर हो गया है और भश्मा सोर ने कहा कि अच्छा तुमने हमने हमको बनाया अब आदमी को हम जुलसा जीत जाएंगे यह जो भय पैदा हुआ पाकिस्तान आर्मी और शावाज शरीफ के मन में तो उन्हेंने का इसका सलूशन क्या है तो इमरान खां को निप्टाओ कैसे निप्टा सकते हो कई तरीके हैं अरेस्ट करो जान मार दो जैसे लियाकत अली खां को मारा वैसे में उड़ा दो जेल को रो परवानेंट या नवाज शरीफ की तरह दो देश से बाहर चले जाओ या किसी एक्सिडेंट में ठोकवा दो या जैसे अब यह कह रहे हैं कि दस्दत गर्दी में आतंकवाद में इंवर्ट हैं इमरान खान और उसके घर को उड़े कमांडों ने गेर रखा है वो रास्ता लो या जेल में रखो कुछ ऐसा केमिकल पिला दो एंजेक्शन करके डाल दो कि वो दो तीन महीना में खुद बे खुद घुलट जाए और एक और बिल दूर कि रास्त द्रोही घोशित करो आतंकी घोशित करो और कानूनी तरीके से लेपेट लो य यह सब ऑप्शन्स हैं लेकिन यह सब ऑप्शन्स की त्यारी इम्रान खान ने कर रखा है और उसको जो सुरक्षा कवच दे रहा है वो है मिस्टर बंद्याल चीफ जस्टिस अफ पाकिस्तान जिसकी सास जो है वो PTI की मिंबर है तो जब दमाद साहब कुर्षी में बैठे है और आप भी बता होगा कि जब इम्रान खान सुप्रीम कोर्ट में आए तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने क्या कहा बहुत खुशी हो रही है आपको देख के और आपके जितने केस हैं उन पर आपको बेल दिया जाता है आपको कोई अरश नहीं करेगा और आप यहा चीफ जस्टिस ने कहा अपने सहत का ध्यान रखिएगा यह क्या हो रहा है यह किस तरह का जूडिशल सिस्टम है देखिए ना मैं इम्रान खान के पक्ष में हूँ ना उसके अगेंस में हूँ मैं यथार्थ जो है एक मिलिट्री डिफेंस एक्सपर्ट के रूप में यथार्थ का विशलेशन कर रहा हूं मैं सब बातों को सब पक्षों को रख रहा हूं कि आपके जो व्यूवर्स हैं समझें यह कहानी क्या है तो इन बिचारों को उतना मौका नहीं मिलता होगा रहा है जुन जुलाई अगस्ट सब्टम्बर चार महिनां सिल्फ है चार महिनां में इम्रान खान जो करना कर ले तब तो ठीक है यदि सितंबर जहें हुआ तो इम्रान खान का बरबादी तै है बरबादी तो अभी आर्मी अभी भी त्यारी कर रही है जैसे वो कमांडर के घर पे जो अटैक हुआ उसमें उसको आतंकी घोशित करने के चक्कर में है लेकिन सवाल ये है कि आतंकी घोशित करेगा भी तो इम्रान खान तो सुप्रिम में सेङां भे दरो गा तो डर काए का, जब मेरे में में मिंबर की सास का दामाद है की कुर सी में, तो डर काए है का, तो यह इमरान खान का इम्रान खान ने बहुत चलाकी से अपना इमेज बिलिडिंग किया है पहले तो उसने कहा कि नया पाकिस्तान फिर उसने कहा कि रियाज़ते मदीना फिर उसने मौलिवियों को अपने लपेटे में लिया और अभी जो फजल रहमान अभी उसके अगेंश चला गया है वो उसके लिए चिंता का विशाए तो उसने अपने इमेज बिल्डिंग एकस्टाइज की फेज बिल्डिंग इमेज बिल्डिंग उसके प्रहाब में आगी जनता जनारतर्ण आप देखें कि जिस तरह से आक्रोश रोड पे दिखाई पड़ रहा है पहली बार पाकिस्तान के इतिहास में पहली बार कोर कमांडर के घर पे अटाक पूटा है जनल अफसर कमांडिंग फोर कोर लाहौर और जनल अफसर कमांडिंग पिशावर कोर मैं आपको थोड़ा थोड़ी एक मिनट लेके समझा दूं कि कोर कमांडर एक पावर सेंटर है पिलर है जनल मुशरफ को कि जो नवाज शरीफ ने जनल मुशरफ को बोला कि उसके फ्लाइ करे और कर लिए तो तो प्लेंड नेंड निंग कर रहा था एक भी कोर कमांडर यदि एरपोठ को सिकर कर देता नवाज शरीफ के फेवर में तो सवाल यह कि कोर कमांडर के घर में अटेक होना यह तो मैं मुझे विश्वास भी नहीं होता कि ऐसा पाकिस्तान मिम्मकिन है अब दो कोर कमांडर के घर पे अटैक, गवर्नर के घर में अटैक, नवाज शरीफ के सावाज शरीफ के परस्नल एंट्रेश में अटैक, आईएसाई हेज़पार्टस में अटैक, जी एच्क्यू पे अटैक, यह तो कभी समभव नहीं था. तो यह टैक कैसे हो रहा है कहां से शक्ति आ रही है इम्रान का कहां से उनको भै नहीं लग रहा है कि आर्मी को इस तरह से जगजोर रहे हैं और आर्मी रिटेलियेट नहीं करेगी वो शक्ति का नाम है Chief Justice of Pakistan तो आब आते हैं कि आगे का जो गेम प्लान मुझे लग रहा है कि व अब देखिए जैसे आर्मी क्यों डर रही है कि पूरे offensive mode में नहीं आ रही है उसका कारण है पहली बार पाकिस्तान के इतिहास में आर्मी एक divided आर्मी है आप दो आर्मी को दो कॉर कमांडर को आप सैक करते हो मतलब जैनल मुनीर इस मतलब इस लो लेवल पर अपरेट किया है जिससे जितना कम घ्रना किया जाए उतना कम है आप जैनल सलमान के बारे में कहा जाता है बड़े एक नेक इंसान है नेक जैनरल है कहा जाता है मुझे उतना नहीं पता तो कहा जाता है कि वो बड़े नेक जैनरल है आप उसको एक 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 कोर कमांडर के घर में बताता हूं कितनी सीकुर्टी होती है एक प्लटून स्ट्रेंट, section होता है 10, प्लटून 25, तो 25 से 35, प्लटून स्ट्रेंट, तीन चार गाड़ियां, एक जुनियर आफसर इन अटेंडंस, ADC, पूरा घर कमांडों के द्वारा सरांगे, यह सब होता है, एक परिंदा भी घुस नहीं सकता, लोग घुस कैसे गये, ज जल सलमान ने लोगों को कांटेक्ट को नहीं कोशिश की, दो डिव कमांडर को फोन किया, वोई नहीं उठाया, उसके चीफ अफस्टाफ, C.O.S. गायब, एक फूल करनल जो उसका स्टाफ अफसर था, वो बगल में रहता था, वो भागा भागा पजामा में आया, और पस्तुन में बात किया, जो एक अटाकर था उससे, और कहा क्या कर रहे हो तुम, बोला जन साब को यह अंदर चले जाएं, हम कुछ नहीं करेंगे, हम अपना जो लूट पाट करके चले जाएं, और उनके वाइफ को बोला कि लेड़ी का सम्मान करते हैं, अब अंदर चले जाएं, एक आर्मी चीफ इस तरह से बत्तमीजी करेगा, और इस तरह से मतलब अपमान करेगा अपने कॉर कमांडर का, और क्यों, तोकि कॉर कमांडर ने कहा, हम अपने सिविलियंज पे गोली नहीं चलाएंगे, बस इसी बात की सजा जन सल्मान को मिली, साथ कर्णल डिस्मिस हुए हैं, उन्होंने यही चाज़ चीज कहा, कि हम नहीं अपने लोगों पे गोली नहीं चलाएंगे, पिशावर कोड जियो सी फोर को गया है कहा जाता है कि हजार से जादे अफसर्स अरेस्ट हो गया है और और सो आर्मी ऑफसर्स की लेडी तो सिविलियन है वो फ्रीडम पीश एक्सप्रेशन में बड़ा जो पाकिस्तान पाकिस्तान आर्मी ये आर्मी वाइफ सिविलियन है ये डिमोंस्टेशन कर सकती है ये ट्वीट कर सकती है ये वाट्सप में मेंसेज भेज सकती है आपने इनकोरिस्ट कर लिया अरे चीफ आर्मी स्टाफ पितात तुल्ल होता है और इंडियन आर्मी में रोहित मैं तुम्हें दारन देना चाहता हूँ मैं आँखों से देखा है मैं एक इट्वेंटी बिटालियन में अटैच्मेंट कर रहा था और शाम का वक्त था और एक शीनियर ओफसर रैंक नहीं बताऊंगा एक शीनियर ओफसर आये और हमारी कुछ जुन मतलब कैप्टन्स की लेडीज बैठी हुए थी मैं ऑफसर्स में हो आये पता था हम लोग की आने बाले हैं कई जा रहे थे तो अंदर आये तो जो सिनियर ओफसर थे उनने रिखा बुटिविनिक मैं कैसी मैं आप अप उठने लगे बोट जुनियर कैप्टन की वाइब अरे बिगेडियर डिव डिव कमांडर के लेवल पर कोई ओफसर आए यहें इंडियन आर्मी और पाकिस्तान आर्मी देखिए अपने जुनियर ओफसर्स के वाइफ को आप अरेस्ट करते हो ठिकार है ज iss तब इस आर्मी को तुम लीट करोगे तो आज की तारिख में पाकिस्तान आर्मी डिवाइड़ आर्मी है यही है चिंता जन्वोनीर का यदि इस्ट्रॉंग एक्षिन लेता है तो क्या होगा क्या आर्मी में बवाल हो जाएगा बवाल तो शुरू हो गया है डिविजन तो है और मेरी जो रिपोर्ट है कि जो रिटायर्ड वेटरंस हैं पाकिस्तान आर्मी काफी लोग इमरान खान के सपोर्टर हैं यह सच है यदि ऐसी बात है मान लो जब मैं मेरे नीचे कोई ब्रिगेडियर करणल था और मेरा लोयलिस्ट था बहुत रिस्पेक्ट करता है अब मैं तो पाकिस्तान आर्मी डिवाइडेड आर्मी है इस इमरान खान ने बहुत चलाकी से यह गेम खेला है तो अब देखो पाकिस्तान कैसे चल रहा है पाकिस्तान आर्मी डिवाइडेड है जुडिश्यरी 90% मतलब डिवाइडेड है लेगे चीफ जस्टिस तो कि हाई कोट ने अड्वर्स कमेंट दे दिया था इम्रान खान के परिपेट्श में अब जो लड़ाई है वो स्ट्रीट पे आ गई है रोट पे आ गई है और जो जैसा इम्रान खान अभी इम्रान खान जैसे कह रहा है कि आर्मी जनल मुनीर अपना मन का संतुलन खो बैठे है मैं एक प्रशन रेज करना चाहता हूं राष्ट धर्म राष्धर्म क्या कहता है यह स्थिति बिगड़ रही हो तो शांती कायम करो जल्द से जल्द समझा करो नेगोशेटिंग टेबल पर आओ बातचीत करो यह शावाज शरीफ साथ दिन से लंडन में क्या कर रहा है पाकिस्तान में आग लग रही है जुलस रहा है और आप लंडन में बैठे हो बड़े वाइस ले रहे हो बड़े मिनट तो मिनट नवाज शरीफ से आप कायर की अब भाग गया है लंडन में है आपको तो यहां होना चाहिए आप तो यहां लगी है जन्म वुनीट विदेश-विदेश भाग रहे हैं चाइना भाग रहे हैं तो सवाल यहए है कि यह अभी बहुत ही पाकिस्तान के लिए बहुत ही कश्ट का समय है और मुझे लगता है की पाकिस्तान कुन रूप से बरबादी की तरफ अगसर हो रहा है और कहीं ने कहीं मुझे लगता है कि लौ अफ कर्मा कैच अप कर रहा है पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान ने जिस तरह से पाप किया है जिस तरह से इस पाकिस्तान में 80 रेप कैंप रखा था और मेरी इंफरमेशन है कि 80 साल की एक बुरी लेडी को रात भर पाकिस्तान आर्मी के सोलजर्स बलतकार करते रहे ये लोग राक्षसी सोचने वाले लोग इतना अमानवी ये विवार 80 साल की बेचारी माता तुल है तु तुमको समझा है मुथ्टी वानी के साथ 80 साल के महिला के साथ माता तुल ले इसका फळ अब मिल रा है दिख रहा है और और मैं ये कहना चाहता हूं के एक और चीज़ कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान ये समय ठाप अभी पाकिस्तान के आर्थिक वजथ भीग मांग रहा है। सवदी से दो बिलियन डालर रीक्वेस्ट करके सवदी ने प्रॉमिस किया पता नहीं देगा के नहीं देगा। आइमेफ कह रहा है कि आठ से साड़े आठ बिलियन डॉलर हमको दूसरे देशों से लेकि दिखाओ तब हम लोन देंगे तो सवाल है कि जब तुम्हारे पॉकट में पैसा नहीं है लोगों को रोटी नहीं मिलता है अनाज नहीं मिलता है तुम चले आप पॉलिटिकल यूद ल मनुझ पर चाहता है पहले विवेक मर जाता है और संस्कित में है विनाष काले विप्रीत बुद्धी मुझे लगता है यह दोनों बहुत सटीक है पाकिस्तान के परीपे Lloyd Suga में और पाकिकल के पी तुक्रे हुँए इसमें कोई रोपने ही सकता पाकिस्तान पूरी तरह से भ खून की नदियां बहेंगी और अंत में आर्मी टेक ओवर कर लेगा लेकिन आर्मी टेक ओवर कर लेगा तब तक बहुत लेट हो गया होगा और क्या आर्मी ऐसा देश जिसमें पैसा नहीं है जो एक दिन जिसके जनल बाजवा ने का क्या कहा हम हिंदुस्तान से लड़ नहीं स तो जो लड़ नहीं सकती, तो अभी कुछ लोग कहते हैं कि पीओ के अभी ले लो, मेरी अपनी कुछ सोच दूसरी है, वो प्रिटिकल इडर्श्य जो प्रेजन्ट है वो खिचडी ठंडा करके खाना चांती है, खिचडी ठंडा करके कैसे खाया जाता है, खिचडी को ठंडा क खिचडी ठंडा करके खाना में ही बुद्धिमता है, यह मेरी अपनी सोच है, कुछ लोग मुझसे डिफर कर सकते हैं, तो मैं यह कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान बरबादी की तरफ बहुत तेजगती से बढ़ रहा है, आग से जुलस रहा है, लोग को फायर बिगेट लान का काम कर रहे हैं, और यदी निगोशेटिंग टेवल पर लाके समझा होता करना है, कर लो, पहले आवाम को तो बचाओ, जो राजधर्म है, और एक और बिंदू में करना चाहता हूं, यह पाकिस्तान आर्मी कह रही है कि हम इमरान खान को आर्मी अक के तहत ट्राइ करें हैं आर्मी अक क्या कहता है, इस एक्ट इस अप्रिकेबल तू पर्सन सर्विंग इन दा आर्मी, और हां, तो पाकिस्तान आर्मी ने क्या किया, एक स्पेशल पावर ले लिया था, मेरा खाल 2015-16 में, और स्पेशल पावर क्या है, कि कोई दहजद गर्ध होगा, आतंकी होगा, औ तो उसको हम ट्राइ कर सकते हैं, अंडरामी अक, तो फिर आपके कोर्ट क्यों है, उसको डिस्मेंट कर दो, कोर्ट किस लिए है, जब सब कुछ आपी ने करना है, तो वाई हाई कोट, लोवर कोट क्यों, इस्टिक कोट क्यों, सुप्रीम कोट क्यों, डिस्मेंट करो उसको, सब फैसला तुम ही करो तो सवाल यह होता है कि यदी आर्मी आयकर जो रगाने की कुशिश करते हैं जन मुनीर यदी उलगाएंगे तो रोहित यह मान के चलो कि भगवान भी नहीं चाहेंगे कि भाई हम इस देश को मदद करें इस इस पाकिस्तान की और क्या कैसे पाकिस्तान डिसास्टर की और चल रहा है थांक्स अलाट पर जोइनिंग सब्सक्राइब आपके साथ अभी के लिए नमत का दन्यवाद जैइंज सब्सक्राइब